हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of botany Adda में आप सभी का स्वागत है। गाइस आज मैं आपको bsc 3rdyear chemistry paper-1 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाली हूँ न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग। ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये आपके 2023 में होने वाले एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। साथ ही मैथ और बायो एंड रेगुलर और प्राइवेट दोनों के स्टूडेंट के लिए ये सारे क्वेश्चन हेल्पफुल होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। इसका जो सिलेबस है गाइज मैंने चैनल पर अपलोड कर दिया है और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए, तो आप चेक कर सकते हैं। सो देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं chemistry में तीन पेपर होते हैं। एक एक करके हम सभी के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे और सभी के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको अपलोड करूंगी। सारी जो वीडियोस हैं वो आपको bsc 3rd year 2023 वाली प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी चैनल पर। तो देखिए chemistry paper-1 के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। आपका जो paper-1 है वो है फिजिकल chemistry यानी भौतिक रसायन। यूनिट वाइज मैं आपको बताऊंगी एक एक करके सभी यूनिट के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहली जो यूनिट है इसके अंतर्गत दिया गया है एलिमेंट्री क्वांटम मैकेनिक्स और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। ये दोनों पार्ट दिए गए हैं आपके यूनिट फर्स्ट में। और देखिए गाइज, ये जो क्वेश्चन है वो All University के लिए, सभी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट जो है वो कवर कर सकते हैं इन क्वेश्चन को, जहाँ जहाँ पर आपका सिलेबस जो है वो मैच हो रहा है, ठीक है। अब देखिए यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है आइंस्टाइन का फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। आइंस्टाइन का फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव जो है गाइस प्रीवियस ईयर ही पूछा गया था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका इक्वेशन भी। तो सबसे पहले आप करेंगे यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत आइंस्टाइन का फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव क्या है, इसका समीकरण व्युत्पन्न कीजिए, ठीक है। इसका इक्वेशन जो है वो अच्छे से कर लीजिएगा और दो तीन लाइन का इसका प्रभाव है, इसका इफेक्ट है, वो भी आप कर लीजिएगा। अच्छा क्वेश्चन है ये और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया गया है यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत डी ब्रॉगली इक्वेशन यानी डी ब्रॉगली समीकरण। ये भी आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डी ब्रॉगली इक्वेशन प्रीवियस से भी प्रीवियस ईयर पूछा गया था ये आपका डी ब्रॉगली इक्वेशन, ठीक है। इसके अंतर्गत दो टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है डी ब्रॉगली समीकरण स्थापित कीजिए और इसके बाद पूछा जाता है डी ब्रॉगली की पदार्थ तरंगों की धारणा पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो इस टाइप से क्वेश्चन बनता है आपका, ठीक है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन दिया गया है very very important, one of the most important question है ये आपका श्रोडिंजर वेव इक्वेशन यानी श्रोडिंजर समीकरण और इसका महत्व, इसका सिग्निफिकेंस अच्छे से करिएगा, काफ़ी ज़्यादा इजी और काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये आपका, ठीक है। और एक और टाइप से क्वेश्चन आता है कि H psi equal E psi के रूप में इसे कैसे परिवर्तित करते हैं श्रोडिंजर वेव इक्वेशन को, ठीक है। तो इस टाइप से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, अच्छे से करिएगा इसको, one of the most important question है ये आपका यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ दिया गया है, हाइड्रोजन परमाणु के बोर मॉडल की कमियाँ क्या हैं लिखिए। चार से पाँच कमियाँ जो हैं वो आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, एक्सप्लेन कीजिए कॉम्पटन प्रभाव, कॉम्पटन इफेक्ट, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर, आइगेन मान समीकरण, ब्लैक बॉडी रेडिएशन यानी श्याम वस्तु विकिरण, ठीक है, इसे हिंदी में कहते हैं। तो ये जो सारे हैं ये टू मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं, कभी-कभी टिप्पणी के तौर पर पूछे जाते हैं और कभी-कभी सिंपल सा इनमें क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है एल सी ए ओ मेथड यानी एल सी ए ओ विधि, ये भी आपकी काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। परमाणवीय कक्षकों के रेखीय संयोजन विधि का वर्णन कीजिए एल सी ए ओ मेथड के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिग्मा से सिग्मा स्टार और पाई से पाई स्टार ऑर्बिटल कैसे बनते हैं और इनके अभिलाक्षणिक गुण क्या-क्या होते हैं, वो सभी आपको एक्सप्लेन करना है इस क्वेश्चन के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, ये आपका प्रीवियस ईयर ही पूछा गया था, एमओ मॉडल और बीवी मॉडल में समानताएँ, ठीक है। तो इसे आप कर लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इजी है ये भी आपका। देन इसके अंतर्गत एक और क्वेश्चन दिया गया है, टिप्पणी लिखिए करके। तो इसके अंतर्गत आपको क्या करना है, डिफरेंसेस करना है यानी अंतर करना है। सबसे पहले आपको सिग्मा और पाई बॉन्ड में अंतर करना है, बीवी और एमओ मॉडल में अंतर करना है। इसके बाद आपको एसपी, एसपी टू और एसपी थ्री हाइब्रिडाइजेशन देखना है, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट है हाइब्रिडाइजेशन, इसको आप अच्छे से कर लीजिएगा। एच टू ओ में और एन एच थ्री में हाइब्रिडाइजेशन भी कर लीजिएगा, मैंने लिखा नहीं है बट आपको देखना है एच टू ओ में और एन एच थ्री में हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये सारे हाइब्रिडाइजेशन कर लीजिएगा और ये दो से तीन अंतर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन दिया गया है यूनिट वन के अंतर्गत, परमाणवीय ऑर्बिटल से आणविक ऑर्बिटल बनने की मैकेनिज्म यानी क्रियाविधि का वर्णन कीजिए। ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको प्रत्येक यूनिट से दस क्वेश्चन करना है। आपका जो पेपर है आउट ऑफ नहीं जाएगा इन टेन क्वेश्चन के अंतर्गत, ठीक है। तो यदि आप ये सारे क्वेश्चन अच्छे से करते हैं तो आपका एग्ज़ाम जो है वो बहुत ही अच्छा जाएगा। ये तो मैंने आपको यूनिट फर्स्ट के क्वेश्चन बताए, इसी तरह से मैं आपको सारी ही यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताती हूँ, इनको आप ज़रूर कवर कीजिएगा, एक भी मिस नहीं कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए यूनिट सेकंड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यूनिट सेकंड के अंतर्गत दिया गया है स्पेक्ट्रोस्कोपी। स्पेक्ट्रोस्कोपी के भी दो पार्ट दिए गए हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी वन और स्पेक्ट्रोस्कोपी टू। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी वन जो है वो आपकी यूनिट टू में दी गई है और स्पेक्ट्रोस्कोपी टू जो है वो यूनिट थ्री में दी गई है, ठीक है।
तो इसके अंतर्गत देखिए सबसे पहले इंट्रोडक्शन दिया गया है, रोटेशनल स्पेक्ट्रम दिया गया है और वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम दिया गया है आपके यूनिट सेकंड के अंतर्गत और स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंतर्गत। तो सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है विद्युत चुंबकीय विकिरण या फिर स्पेक्ट्रम क्या होता है एवं उनके विभिन्न भागों का वर्णन कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, ये भी आपका प्रीवियस ईयर ही पूछा गया था, इसे अच्छे से कवर कीजिएगा आप। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, उत्सर्जन और अवशोषण स्पेक्ट्रम कैसे प्राप्त किए जाते हैं समझाइए। ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, बोर्न ओपेनहाइमर सन्निकटन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट दिया गया है, मैक्सवेल बोल्ट्जमान वितरण तथा ऊर्जा स्तरों की समष्टि का वर्णन कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और टाइप से पूछा जाता है ये क्वेश्चन आपका कि बोल्ट्जमान मैक्सवेल वितरण नियम की सहायता से स्पेक्ट्रमी रेखाओं की तीव्रता ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो इस टाइप से पूछा जाता है आपके मैक्सवेल बोल्ट्जमान वितरण लॉ या नियम, तो इसे आप अच्छे से कर लीजिएगा। ये भी आपका पूछा गया था प्रीवियस से भी प्रीवियस ईयर। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगी सभी रिपीट होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृढ़ रोटेटर या घूर्णन स्पेक्ट्रम वाले अणु के ऊर्जा स्तर के लिए एक व्यंजन व्युत्पन्न कीजिए। दृढ़ रोटेटर भी आपका पूछा जाता है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में, और आपको दृढ़ रोटेटर के लिए वरण नियम यानी वरण लॉ भी करना है। ठीक है, दो क्वेश्चन कर लीजिएगा आप दृढ़ रोटेटर के अंतर्गत, सो आपका ये जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, विशुद्ध घूर्णी स्पेक्ट्रम क्या है? विशुद्ध घूर्णन स्पेक्ट्रम में संक्रमण यानी ट्रांजिशन के लिए समीकरण लिखिए। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विशुद्ध घूर्णी स्पेक्ट्रम। नेक्स्ट दिया गया है, स्पेक्ट्रोस्कोपी से आप क्या समझते हैं? आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी से सूचनाएं कैसे प्राप्त की जाती हैं? तो इस टाइप से क्वेश्चन आपका बनना ही है स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंतर्गत, तो आप इसे अच्छे से करिएगा कि आईआर जो स्पेक्ट्रोस्कोपी है वो क्या होती है सबसे पहले, और इससे सूचनाएं जो है वो कैसे प्राप्त होती हैं, इसकी मैकेनिज्म जो है वो दी गई है, तो इसे आप कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट दिया गया है, फेवरेट क्वेश्चन है ये, टू मार्क्स का आता है आपका एग्जाम में, बल नियतांक या बल स्थिरांक क्या होता है, इसकी डेफिनेशन अच्छे से कर लीजिएगा, और अवरक्त स्पेक्ट्रोस्कोपी द्वारा बंध का बल नियतांक कैसे किया जाता है बताइए। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, विशुद्ध कंपन स्पेक्ट्रा के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। देन लास्ट क्वेश्चन दिया गया है आपका, एक्सप्लेन कीजिए या फिर टिप्पणी लिखिए आईआर स्पेक्ट्रा, फिंगरप्रिंट और बंकन कंपन। तो इन सारे जो दिए गए हैं एक्सप्लेन कीजिए करके ये आपके टिप्पणी के तौर पर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन है आपके यूनिट सेकंड के अंतर्गत, इनको आप कवर कर लेंगे तो आपकी यूनिट सेकंड कंप्लीट हो जाएगी ऑलमोस्ट। सभी रिपीटेड क्वेश्चन है ये आपके। इसके बाद अब हम देखते हैं यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड में भी आपकी स्पेक्ट्रोस्कोपी दी गई है। सबसे पहला दिया गया है इसके अंतर्गत रमन स्पेक्ट्रम, इसके बाद दिया गया है इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम, देन इसके बाद दिया गया है यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो देखिए अब हम देखते हैं इनके क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है जो कि वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, रमन प्रभाव क्या है? रमन स्पेक्ट्रम किसी अणु की संरचना ज्ञात करने में किस प्रकार उपयोगी है, समझाइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, अच्छे से करिएगा। रमन प्रभाव या रमन इफेक्ट। इसके बाद दिया गया है रमन प्रभाव की व्याख्या कर स्टोक्स एवं प्रति स्टोक्स रेखाओं की आवृत्ति की गणना कीजिए। टू मार्क्स के लिए पूछी जाती हैं ये आपके स्टोक्स और प्रति स्टोक्स रेखाएं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आईआर स्पेक्ट्रा और रमन स्पेक्ट्रा में अंतर, ये भी आपका टू मार्क्स के लिए पूछा जाता है, फेवरेट क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में आता ही है। इसके बाद नेक्स्ट दिया गया है फ्रैंक कॉन्डन सिद्धांत, प्रीवियस ईयर पूछा गया था ये आपका, और इसके अंतर्गत स्थितिज ऊर्जा वक्र की सहायता से व्याख्या करनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है sigma pi and N orbital आणविक ऑर्बिटलों का गुणात्मक वर्णन उनके ऊर्जा स्तर और संक्रमणों की सहायता से कीजिए, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट दिया गया है इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण के लिए वर्ण नियम का वर्णन कीजिए। देन इसके बाद आता है आपका यूनिट थर्ड के अंतर्गत very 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 important question, Woodward Fieser law या वुडवर्ड फाइजर नियम। तो इसके अंतर्गत मैं आपको तीन क्वेश्चन बताऊंगी, इन तीनों को आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, तीनों ही जो है वो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं बार बार। तो देखिए सबसे पहला है वुडवर्ड फाइजर नियम क्या है समझाइए, ठीक है। इसके बाद डाई ईन और पॉलीईन के लिए लैम्डा मैक्स के निर्धारण के लिए वुडवर्ड फाइजर नियम कैसे प्रयोग किया जाता है, एग्जाम्पल दीजिए और विस्तार से समझाइए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है अल्फा बीटा असंतृप्त कार्बनिक यौगिक के लिए अल्फा मैक्स के निर्धारण के लिए वुडवर्ड फाइजर नियम कैसे प्रयोग किया जाता है, एग्जाम्पल दीजिए और विस्तार से समझाइए। तो ये तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके वुडवर्ड फाइजर लॉ के अंतर्गत, तीनों को नहीं छोड़ना आपको, तीनों ही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं।
फिर से कहूँगी इन तीनों क्वेश्चन को अच्छे से कवर कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यूवी स्पेक्ट्रम के द्वारा किसी कार्बनिक यौगिक की पहचान कैसे की जाती है, समझाइए। देन लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण से आप क्या समझते हैं, समझाइए, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन करेंगे आप यूनिट थर्ड के अंतर्गत, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चन ये आपके, ये सभी को कंप्लीट कीजिएगा आप, यूनिट थर्ड आपकी कवर हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद देखिए फोर्थ यूनिट, इसके अंतर्गत दिया गया है फोटो chemistry. तो देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऊष्मीय तथा प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं में अंतर लिखिए। तो ये जो आपकी ऊष्मीय और प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं, इसमें बेसिकली आपको पाँच से छः पॉइंट जो है वो याद करने हैं, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद सेकंड जो आपका क्वेश्चन है इस साल न्यू इंक्लूड हुआ है और यह है आपका नॉरिस प्रारूप फर्स्ट और सेकंड रिएक्शन का वर्णन। ये आपका न्यू इंक्लूड हुआ है, इसके आने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो इसे आप कवर कीजिएगा अच्छे से। और यदि आपको ना बने तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं इसका आपको एक सेपरेट वीडियो जो है वो प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। लेकिन आप इसे छोड़िएगा बिल्कुल नहीं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है जो कि आपका very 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 important question है, ज़ैबलॉन्स्की डायग्राम या ज़ैबलॉन्स्की आरेख। सबसे पहले क्या करना है आपको, इसका डायग्राम जो है वो उसको अच्छे से बनाकर देखना है। इसके अंतर्गत मैं आपको दो तीन क्वेश्चन बताती हूँ। देखिए सबसे पहला है ज़ैबलॉन्स्की आरेख की सहायता से फ्लोरोसेंस और फास्फोरोसेंस की घटनाओं को समझाइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर ही आया था ये आपका। इसके बाद दिया गया है ज़ैबलॉन्स्की आरेख की सहायता से प्रतिदीप्ति और स्फुरदीप्ति विकिरणों को समझाइए। ये भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देन इसका डायग्राम, इन तीनों को आप कवर कर लेंगे तो आप ज़ैबलॉन्स्की आरेख के अंतर्गत कैसा ही क्वेश्चन आ जाए आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। और ये जो आपका क्वेश्चन है गाइस पाँच मार्क्स के लिए पूछा जाता है, यानी लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आता है ज़ैबलॉन्स्की टॉपिक के अंतर्गत। इसके बाद नेक्स्ट दिया गया है लैम्बर्ट बियर नियम या लैम्बर्ट नियम, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देन दिया गया है आपका ग्रोथस ड्रॉपर लॉ या ग्रोथस ड्रॉपर नियम को समझाइए। इसके बाद है स्टॉर्क आइंस्टाइन का प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम, ये भी इंपॉर्टेंट है। देन नेक्स्ट दिया गया है क्वांटम दक्षता की परिभाषा लिखिए और इसको प्रभावित कौन-कौन से कारक करते हैं वो एक्सप्लेन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, H two plus B R two is equal to two H B R प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया की क्वांटम दक्षता कम होती है, जबकि H two plus C L two is equal to two H C L की क्वांटम दक्षता अधिक होती है। स्पष्ट कीजिए या फिर एक्सप्लेन कीजिए ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो ये भी आपका इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद मैं आपको बताती हूँ यूनिट फोर्थ के अंतर्गत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल। तो इसे यदि आप सॉल्व करेंगे दो नंबर आपके पक्के ही हैं, क्योंकि तीन बार से ये आपका न्यूमेरिकल रिपीट हो रहा है। तो देखिए क्या है इसके अंतर्गत दिया गया है, किसी प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया ए से बी में 3600 एंगस्ट्रॉन्ग वाली विकिरणों के 6.0 इंटू टेंस पावर सेवन अर्घ अवशोषित करने पर 1.0 इंटू टेंस पावर फाइव मोल बी के बनते हैं। अभिक्रिया की क्वांटम दक्षता ज्ञात कीजिए। तो ये आपका जो न्यूमेरिकल है इंपॉर्टेंट है। एन, एच और सी की वैल्यू कभी-कभी आपके एग्जाम में आ जाती हैं और कभी-कभी नहीं आती हैं, तो आप एन, एच और सी की वैल्यू याद कर लीजिएगा। बस इन वैल्यू को आप याद कर लेंगे, फिट कर देंगे क्वेश्चन में आपके और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसके अंतर्गत एन, एच और सी की वैल्यू ज्ञात करना है या याद करना है और आपसे ये न्यूमेरिकल जो है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए लास्ट यूनिट दी गई है आपकी यूनिट फिफ्थ, जिसके अंतर्गत दिया गया है physical property and molecular structure. तो इसके अंतर्गत मैं आपको चार से पाँच क्वेश्चन बताऊंगी। काफ़ी अच्छी यूनिट है, काफ़ी इजी यूनिट है और काफ़ी छोटी यूनिट है ये आपकी। तो इसमें आप नंबर जो है वो आसानी से खींच सकते हैं। बस आपको ये चार से पाँच क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर कर लेना है, ठीक है। तो देखते हैं हम एक एक करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है क्लासियस मोसोटी इक्वेशन यानी क्लासियस मोसोटी समीकरण। इसके अंतर्गत आपको अणु की संरचना की उपयोगिता भी लिखना है और उसे ज्ञात भी करना है। तो क्या करेंगे आप, क्लासियस मोसोटी इक्वेशन को अच्छे से याद कर लेंगे। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया गया है द्विध्रुव आघूर्ण। द्विध्रुव आघूर्ण से आप क्या समझते हैं, किसी एक विधि का वर्णन कीजिए। तो द्विध्रुव आघूर्ण के अंतर्गत काफ़ी सारी विधियां दी गई हैं, एक से दो विधियां आप याद कर लीजिएगा तो आपका ये जो द्विध्रुव आघूर्ण जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इसकी जो डेफिनेशन है उसे अच्छे से कर लीजिएगा। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, न्यू इंक्लूड हुआ इस साल आपका, रेसिमिक अम्ल से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देकर समझाइए, इसे ज़रूर कर लीजिएगा आप। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लोह चुंबकीय पदार्थों की चुंबकीय प्रवृत्ति ज्ञात कीजिए। Very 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 important question है ये आपका। इसके बाद नेक्स्ट दिया गया है एक्सप्लेन कीजिए चुंबकीय सुग्राहिता, ध्रुवण घूर्णकता, परावैद्युत स्थिरांक, समतल ध्रुवित प्रकाश और ध्रुवण या ध्रुवणता। तो इन सभी को कवर कीजिएगा। ये आपके सारे क्वेश्चन आते हैं यूनिट फिफ्थ के अंतर्गत। चार से पांच क्वेश्चन ही दिए गए हैं ये आपके यूनिट फिफ्थ के अंतर्गत। काफ़ी छोटी सी यूनिट है ये आपकी। आशा करती हूँ सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हुए होंगे। कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और ये सारे क्वेश्चन आप अच्छे से कवर कीजिएगा। बार बार मैं आपसे बोल रही हूँ, एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करिएगा। सारे ही जो क्वेश्चन है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है या फिर कहा जाए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching, keep on learning.